दादी माँ के घरेलू नुस्खे ज़रूर देखें। नंबर एक, सिर्फ एक हफ्ते में बालों की लंबाई बढ़ाने के लिए एक चम्मच कैस्टर ऑयल में तीन चम्मच नारियल का तेल और एक विटामिन ए कैप्सूल मिलाएं। हफ्ते में तीन बार इस तेल को बालों में मसाज करें। नंबर दो, डेली खुलकर हंसने से ब्लड सर्कुलर कंट्रोल में रहता है। नंबर तीन, महिलाएं प्रेगनेंसी में केले का सेवन जरूर करें, इससे बच्चों की हड्डियां मजबूत होती है। नंबर चार, अगर आप दिमागी तौर पे कमज़ोर है तो केले पर शहद लगाकर खाया करें, इससे दिमागी कमजोरी दूर होती है। नंबर पाँच, जौ का आटा और प्याज पीसकर शरीर पर लगाने से घमौरियों में आराम मिलता है एवं लू का प्रभाव भी घट जाता है। नंबर छः, गाजर का मुरब्बा खाने से दिल सेहतमंद रहता है और आंखों की रोशनी भी तेज हो जाती है। नंबर सात, अंगूर का सेवन करने या अंगूर का जूस पीने से आप वायरस और बैक्टीरिया से सुरक्षित रह सकते हैं। शरीर में खून की कमी होने पर आप अंगूर के जूस का सेवन ज़्यादा किया करें, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा और इसके सेवन से त्वचा में कोमलता आती है। नंबर आठ, डार्क चॉकलेट खाने से गले की खराश खत्म होती है। नंबर नौ, अगर आपको सूखी खांसी की समस्या है तो दूध में सवैया बनाकर उसमें देसी घी मिलाकर खाएं, इससे सूखी खांसी की समस्या खत्म हो जाती है। नंबर दस, चाय के साथ हल्दी खाने से इंसान की मौत भी हो सकती है। नंबर ग्यारह, अगर आपको कमजोरी महसूस होती है तो काजू का सेवन किया करें। नंबर बारह, पान के पत्ते का पानी पीने से ब्लड शुगर कंट्रोल में रहता है। टिप्स नंबर तेरह, पूरा शरीर गोरा कर चमकाने के लिए दो चम्मच कॉफ़ी में दो चम्मच नारियल का तेल मिलाकर नहाने से पहले पूरे शरीर पर स्क्रब करें। नंबर चौदह, जहर खा लेने पर हींग को पानी में घोलकर पिलाने से उल्टी होकर जहर का असर खत्म हो जाता है। नंबर पंद्रह, खजूर गर्म पानी के साथ लेने से कफ दूर हो जाता है। नंबर सोलह, एक चम्मच समुद्री नमक लें और अपनी खोपड़ी पर लगा लें। इसे अच्छी तरह से मसाज करें। ऐसा करते समय उंगलियों को गीला कर लें। बाद में शैम्पू लगाकर सिर धो लें। महीने में एक बार ऐसा करने से रूसी नहीं होती है। नंबर सत्रह, यदि आपको अक्सर मुंह में छाले होने की शिकायत रहती है तो रोज़ाना खाना खाने के बाद गुड़ को चूसना बिल्कुल न भूलें। इससे छाले आपसे बहुत दूर रहेंगे। नंबर अठारह, तो तुलसी की पत्तियां चबाने से पेशाब की जलन खत्म हो जाती है और आराम आ जाता है। नंबर उन्नीस, थोड़ी सी जीरा को दूध के साथ फाँकने से कम सुनाई देने का रोग दूर हो जाता है। नंबर बीस, सवेरे भूखे पेट तीन से चार अखरोट की गिरियाँ निकाल कर कुछ दिन खाने मात्र से ही घुटनों का दर्द समाप्त हो जाता है। नंबर इक्कीस, संतरे के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर दिन में तीन बार एक एक कप पीने से गर्भवती की दस्त की शिकायत दूर हो जाती है। नंबर बाईस, फिटकिरी का फूला चार ग्राम प्रतिदिन सुबह और शाम छाछ के साथ पीने से पथरी ठीक हो जाती है। नंबर तेईस, एक चम्मच चीनी में एक चम्मच ऑलिव ऑयल और एक चम्मच नींबू का रस मिलाकर हाथों पर मलने से हाथ कोमल और गोरे हो जाते हैं। नंबर चौबीस, चेहरे पर यदि झुर्रियाँ है तो दही में गुलाब के अर्क मिलाकर चेहरे पर लगाएँ। इससे आपके चेहरे की झुर्रियाँ कम हो जाएँगे और चेहरे पर ग्लो भी आ जाएगा। नंबर पच्चीस, जामुन वज़न कम करने में सहायक होता है। नंबर छब्बीस, प्याज के रस में नींबू का रस मिलाकर पीने से उल्टियाँ आना तत्काल ही बंद हो जाती है। नंबर सत्ताईस, बवासीर से छुटकारा पाने के लिए सुबह खाली पेट दो आलू बुखारा खाया करें। नंबर अट्ठाईस, जामुन खाने के पहले या बाद में दूध का सेवन नुकसानदेह होता है। मेटाबॉलिज्म और पाचन क्रिया पर यह असर डालता है। नंबर उनतीस, कोई भी वजन वाली चीज़ उठाने से पहले नींबू पानी पी लिया करें। नंबर तीस, जो लोग ज़्यादा मसाले वाला खाना खाते हैं उनकी दिमाग की नसें कमज़ोर हो जाती है। नंबर इकतीस, अगर आपके दांत पीले पड़ गए हैं तो रोज़ाना केले के छिलकों को दांतों पर घिसें, इससे दांतों का रंग साफ हो जाता है। नंबर बत्तीस, शाम के वक्त कच्चा प्याज खाना बहुत ही नुकसानदेह होता है और दोपहर को कच्चा प्याज खाना सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। नंबर तैंतीस, रात में सोने से दो घंटे पहले खाना खा लेने से आप बहुत सी बीमारियों से बच सकते हैं। नंबर चौंतीस, जो लोग दुबले पतले हैं वो लोग अगर खजूर के साथ भुने हुए चने का सेवन करते हैं तो उनका वज़न बहुत तेज़ी से बढ़ने लगता है और कमज़ोरी भी उनकी दूर होने लगती है। नंबर पैंतीस, सुबह के वक्त दही खाने से शरीर में खून बनता है। टिप्स नंबर छत्तीस, गरम मक्खन के इस्तेमाल करने से पेट पर जमी हुई चर्बी पिघलना शुरू हो जाता है। नंबर सैंतीस, खड़े होकर कभी भी पानी ना पिए क्योंकि खड़े होकर पानी पीने से घुटनों में दर्द होता है। नंबर अड़तीस, अखरोट के तेल की मालिश करने से हाथ पैरों की ऐंठन दूर हो जाती है और हड्डियां भी मजबूत होती है। नंबर उनचालीस, जो औरतें हमेशा झाड़ू और पोछा बैठकर लगाती है, वह कमर दर्द से बची रहती है और उनका वज़न भी नहीं बढ़ता है। नंबर चालीस। जो औरतें मेथी दाने का इस्तेमाल करती है, वह कभी भी बूढ़ी नहीं होती है और न ही उन्हें चीनी की बीमारी होती है, वह हमेशा स्वस्थ रहती हैं। नंबर इकतालीस। चेचक के दाग अगर हो गए हैं तो चेचक के दाग से छुटकारा पाने के लिए सबसे पहले नीम की छाल को ले, फिर इसे घीस ले। अब इसे चिकन पॉक्स की वजह से हुए दाग वाली जगह पर लगाएँ। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में आपको फ़र्क नज़र आने लगेगा और आपके दाग ख़त्म हो जाएँगे। नंबर बयालीस। जूते की दुर्गंध हटाने के लिए जूते के अंदर बेकिंग सोडा छिड़कें और उसे रात भर छोड़ दें और सुबह जूते को झाड़ दें। इससे जूते की दुर्गंध खत्म हो जाती है। दोस्तों, मेरी टिप्स यहाँ पे ख़त्म हुई। मेरी टिप्स आपको कैसी लगती है ज़रूर बताएँ। अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। बेल का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर हम मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, बहुत ही ख्याल रखें। धन्यवाद।